विधानसभा 2023 में आपका स्वागत है। यदि आपको द्वितीय मतदान अधिकारी के तौर पर लगाया गया है तो ये वीडियो आपके लिए इम्पोर्टेंट है। द्वितीय मतदान अधिकारी अमिट स्याही का भार साधक होगा। ये प्रथम मतदान अधिकारी के पास बैठेगा तथा इसके पास मतदाता सूची की दूसरी प्रति होगी। इसके पास मतदाता रजिस्टर एवं मतदाता पर्ची होगी। आयोग के नवीनतम निर्देशों के अनुसार मतदाता रजिस्टर सत्रह ए, जिसको सत्रह क कहते हैं, में वास्तविक मतदान से पूर्व मॉक पोल को डाटा क्लियर करने का प्रमाण पत्र अंकित किया जाएगा। जैसा, जैसे ही मतदाता इस मतदान अधिकारी के पास आएगा, वह मतदाता के बाएं हाथ की तर्जनी का निरीक्षण करेगा कि इस पर कोई अमिट स्याही का चिन्ह पहले से तो नहीं है। मतदाता की बाईं तर्जनी के नाखून एवं चमड़ी के रिज युग्म पर अमिट स्याही का निशान लगाएगा। यदि मतदाता की बाईं तर्जनी नहीं है तो अमिट स्याही बाएं हाथ की क्रमागत अंगुली पर लगाई जाएगी। यदि बाएं हाथ में कोई भी उंगली ना हो तो अमिट स्याही मतदाता के दाएं हाथ की तर्जनी पर लगाई जाएगी। यदि मतदाता के दाएं हाथ में तर्जनी नहीं है तो अमिट स्याही दाएं हाथ की क्रमागत उंगली पर लगाई जाएगी। यानी कि तर्जनी नहीं है तो उसके पास वाली उंगली, और वो भी नहीं है तो उसके पास वाली उंगली आगे बढ़ते चले जाएं। यदि दोनों हाथों में कोई भी उंगली ना हो तो अमिट स्याही बाएं और बाएं अथवा दाएं हाथ के अंतिम सिरे पर लगाई जाएगी। ये इस प्रकार से आपको जो है वो स्याही लगानी है। बिल्कुल यहाँ से जो है नाखून के अगले हिस्से से उंगली के काफ़ी पिछले हिस्से तक आपको ये लगानी है। अमिट स्याही के प्रयोग के संबंध में नवीन प्रावधान अमिट स्याही बाईं तर्जनी के नाखून के आखिरी सिरे से प्रथम जोड़ के नीचे तक आपको प्रदत्त ब्रश की सहायता से मतदाता की उंगली पर लगाई जाएगी, जैसा कि चित्र में दर्शाया गया है। मतदाताओं के रजिस्टर सत्रह क के कॉलम दो में मतदाता की निर्वाचक नामावली का क्रमांक लिखेगा तथा कॉलम चार मतदाता के हस्ताक्षर अथवा अंगूठा निशानी लेगा। यदि मतदाता मतदान हेतु मतदाता पहचान पत्र से मतदान करता है तो मतदाता रजिस्टर सत्रह क के कॉलम तीन में ईपी अंकित करेगा। यदि मतदाता की पहचान किसी अन्य फोटोयुक्त दस्तावेज जो कि राज्य निर्वाचन आयोग ने इस प्रयोजनार्थ विनिर्दिष्ट किए हैं से की है तो ऐसे मतदान मतदान पहचान दस्तावेज के क्रमांक के अंतिम चार डिजिट मतदाता रजिस्टर के अभियुक्ति वाले कॉलम में लिख दें। यदि मतदाता पहचान पत्र यानी ईपिक के द्वारा होती है तो ईपी लिख दें, बाकी सबके लिए जो है वो उसके अंतिम चार डिजिट लिख दें, जैसे कि ड्राइविंग लाइसेंस और यदि आधार कार्ड वगैरह हो तो उसके अंतिम चार अंक आप लिख दें उसके क्रमांक के। मतदाता के हस्ताक्षर का आशय मतदाता का नाम व उपनाम है, केवल निशान नहीं है, यानी कि जो हस्ताक्षर है वो ठीक ढंग से वो करे। यदि मतदाता अपना अंगूठा लगाता है तो मतदाता के बाएं हाथ का अंगूठा लगवाएं। यदि बाएं हाथ का अंगूठा नहीं है तो दाएं हाथ का अंगूठा लगवाएं। यदि दोनों अंगूठे नहीं हैं तो बाएं हाथ की उंगलियों की छाप लें। यदि बाएं हाथ की उंगलियां नहीं है तो दाएं हाथ की उंगली की छाप लें। यदि दोनों हाथ की उंगलियां नहीं है तो मतदाता के हाथ साथी के हस्ताक्षर अथवा अंगूठा निशानी लेनी चाहिए। उपरोक्त कार्य करने के बाद द्वितीय मतदान अधिकारी द्वारा मतदाता को एक पहचान पर्ची जारी की जाएगी, जिसमें वो सत्रह क रजिस्टर की क्रम संख्या तथा मतदाता की निर्वाचक नामावली की क्रम संख्या अपने लघु हस्ताक्षर के साथ अंकित करेगा। ये मतदाता रजिस्टर का नमूना है, जिसमें आपको यहाँ क्रम संख्या, निर्वाचक नामावली में निर्वाचक की क्रम संख्या और निर्वाचक द्वारा अपने पहचान के सबूत में प्रस्तुत दस्तावेज का ब्यौरा, निर्वाचक के हस्ताक्षरी अंगूठे की निशानी और टिप्पणियाँ, ये पांच जो है आपको कॉलम दिए जाएंगे। इसमें जिस प्रकार से आपको बताया गया है उसकी जो है पूरी पूर्ति कर दें। ये मतदाता पर्ची है जो कि द्वितीय मतदान अधिकारी जारी करेगा। इसमें मतदाता रजिस्टर के कॉलम एक के अनुसार निर्वाचक की क्रम संख्या, ये जो कॉलम एक है इसमें ये कॉलम, इसमें जो भी ये क्रम संख्या ये दी हुई है, ये क्रम संख्या उसको इस पर्ची में यहाँ पे जो है क्रम संख्या इस जगह पे भरनी पड़ेगी। और यहाँ मतदाता की निर्वाचक नामावली में प्रविष्ट निर्वाचक क्रम संख्या यानी कि जो मतदाता सूची है उसके अंदर इसकी क्रम संख्या कितनी है वो यहाँ भरी जाएगी। उसके बाद यहाँ पे नीचे मतदान अधिकारी के हस्ताक्षर होंगे और ये पर्ची जो है वो मतदाता को दे दी जाएगी।